यह है आपका अपना चैनल My Portal. साथियों, आज हम आपको बताते हैं नवभारत साक्षरता कार्यक्रम के अंतर्गत 24 सितंबर को आयोजित बुनियादी साक्षरता परीक्षा के रिजल्ट की प्रविष्टि कैसे करेंगे। और ये प्रविष्टि आर एस के mp पोर्टल पर सभी शाला प्रभारी शिक्षकों के द्वारा ऑनलाइन की जा सकती है। तो आइए चलते हैं पोर्टल पर ऑनलाइन और देखते हैं किस किस तरह के ऑप्शन अवेलेबल हैं और क्या-क्या जानकारी हमें उसमें भरना है। नवभारत साक्षरता कार्यक्रम यानी new India literacy programme NILP, और इसमें नव साक्षरों की बुनियादी साक्षरता मूल्यांकन के लिए दर्ज करने की फैसिलिटीज आर एस के mp पोर्टल पर अवेलेबल है। लॉगिन करना होगा teacher को अपने लॉगिन आईडी पासवर्ड से। एज डिफ़ॉल्ट teacher का यूज़र नेम उनका यूनिक आईडी होता है और पासवर्ड उनका डेट ऑफ बर्थ होता है। चलिए चलते हैं आगे। इस तरह से R S K M P dot in portal को हमने ओपन कर लिया। लॉगिन कर लेते हैं शाला प्रभारी या शिक्षक के यूनिक आईडी और पासवर्ड से। लॉगिन हो जाने के बाद आप देखेंगे पोर्टल पर एक नया ऑप्शन इंसर्ट हो गया है NILP। और जब हम इस पोर्टल के अंदर चलेंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे तीन तरह की फैसिलिटीज़ यहाँ पर दी गई हैं। पहला teacher की प्रोफाइल, जिस teacher के लॉगिन से आपने लॉगिन किया है उसकी प्रोफाइल आप यहाँ पर देख पाएंगे। दूसरा इनरोलमेंट प्लस रिजल्ट, यानी इस ऑप्शन में असाक्षर का आप इनरोलमेंट करेंगे और उसके साथ साथ उनका रिजल्ट भी फीड करेंगे। और तीसरा ऑप्शन है इनरोलमेंट समरी का, और यहाँ पर जाकर आप समरी देख सकते हैं। चलिए दूसरे ऑप्शन को देखते हैं, इनरोलमेंट और रिजल्ट को किस तरह से हम इनरोलमेंट दर्ज करेंगे और उन्हीं असाक्षर का हम रिजल्ट भी कैसे दर्ज करेंगे। क्लिक कर लेते हैं। आगे बढ़ने के बाद यहाँ पर आप देखेंगे एक नया पेज ओपन हो गया है और लिखा हुआ है new learner enrolment plus result, और ये इनरोलमेंट रिजल्ट देना है चौबीस नौ तेईस की परीक्षा के आधार पर। एक ऑप्शन है ऐड लर्नर का, आपको इस वाले ऑप्शन का यूज़ करना है। क्लिक कर लेते हैं। इस वाले पेज में सबसे पहले जो information कैप्चर होना है वो पर्सनल information असाक्षर व्यक्ति की। इसमें सबसे ऊपर समग्र आईडी का ऑप्शन है। समग्र आईडी आपको, समग्र आईडी आपको यहाँ पर भरना है। समग्र आईडी एक बार अच्छी तरह से देख लीजिए, क्योंकि ये समग्र आईडी कई जगह यूज़ होगी और इससे कई तरह की मैपिंग भी भविष्य में हो सकती है। फुल नेम, यहाँ पर आपको पूरा नाम भरना है। इसके बाद फादर या हस्बैंड नेम जो भी एप्लीकेबल है आप इसको यहाँ भर दीजिए। मदर नेम आ जाएगा। इसके बाद एज आपको यहाँ पर भरना है। जेंडर आपको यहाँ पर सिलेक्ट करना है। दिव्यांग आपको यहाँ पर देखना है।
मैरिड स्टेटस आप यहाँ लिख दीजिए। मोबाइल नंबर की एंट्री आपको इस वाले कॉलम में करना है। संबंधित असाक्षर का आधार नंबर आपको यहाँ पर भरना है। हालांकि आधार नंबर को मैंडेटरी नहीं किया गया है, लेकिन अगर आधार नंबर उपलब्ध हो जाता है तो आपको यहाँ पर इस कॉलम में भरना है। कैटेगरी लिखी हुई है, इसमें से आपको सिलेक्ट करना है। इसके बाद एड्रेस, विलेज और पिन कोड, इतनी information संबंधित की पर्सनल information है और यहाँ पर आपको भरना है। अगले सेक्शन में चलते हैं। अगला सेक्शन है एग्ज़ाम सेंटर information और इसमें आप देखेंगे सेंटर कोड दिया हुआ है। सेंटर कोड यहाँ पर वन और टू है। इसका तात्पर्य है कि जिस भी डाइस कोड से आपने लॉगिन किया है, जिस भी विद्यालय से आपने लॉगिन किया है, अगर वहाँ पर एक ही सेंटर है तो आप उसको एक भर देंगे। अगर एक से अधिक सेंटर है, जिस भी परीक्षा केंद्र से जो भी असाक्षर बैठा है उसके हिसाब से सेंटर कोड आप यहाँ पर भर सकते हैं। यहाँ पर प्रावधान दो का दिया गया है। अगर एक ग्राम में दो केंद्र हैं तो यहाँ पर आप दोनों केंद्रों की भी एंट्री कर सकते हैं। इसके बाद रोल नंबर, रोल नंबर के लिए एक कॉलम बना हुआ है। कॉन्सेप्ट ये है कि सबसे आगे डाइस कोड लिखा हुआ है। डाइस कोड उस विद्यालय का है और यहाँ से और डाइस कोड के आगे आप जो भी लिखेंगे वो उस व्यक्ति का रोल नंबर हो जाएगा। मान लीजिए आपने यहाँ पर एक लिखा तो सबसे पहले डाइस कोड आएगा और फिर उसके बाद तीन डिजिट का उसका रोल नंबर होगा। यहाँ पर अगर आप ज़ीरो ज़ीरो वन भी लिखते हैं तब भी चलेगा और अगर सीधा वन भी लिख देंगे तो जब लास्ट में रोल नंबर डाइस कोड के साथ मर्ज होकर बनेगा तो यहाँ पर ज़ीरो ज़ीरो वन ही डिस्प्ले होगा। अगला सेक्शन है वॉलंटियर्स का और यहाँ पर वॉलंटियर्स का नाम लिखना है। वॉलंटियर्स का नाम से तात्पर्य है कि अक्षर साथी जो भी है उस ग्राम का, आपको वहाँ पर अक्षर साथी का नाम लिखना है और अक्षर साथी का यहाँ पर मोबाइल नंबर एंटर करना है। इसके बाद ऑप्टेन मार्क जो कि चौबीस नौ के एग्ज़ाम में प्राप्त हुए हैं, आपको इसकी एंट्री यहाँ पर करना है। संबंधित असाक्षर साथी की आप एंट्री कर रहे हैं, उन्होंने रीडिंग में कितने नंबर प्राप्त किए, राइटिंग में कितने नंबर प्राप्त किए और न्यूमेरेसी में कितने नंबर प्राप्त किए। इस तरह से आपको तीनों तरह के मार्क की एंट्री यहाँ पर करना है और जब ये मार्क की एंट्री हो जाएगी तो आपको कंफर्म और ऐड करना है। जैसे ही आप कंफर्म और ऐड करेंगे, संबंधित असाक्षर साथी का रिजल्ट जनरेट हो जाएगा और और वो पोर्टल पर ऐड हो जाएगा। इस तरह से जितने भी साथियों ने चौबीस नौ को एग्ज़ाम दिया है, सभी की एंट्री यहाँ पर करना है। एक चीज़ और यहाँ पर ध्यान रखेंगे कि जिस विद्यालय की आप एंट्री कर रहे हैं उस विद्यालय के ही असाक्षर साथियों को ही ऐड करना है। उम्मीद है आपको ये जानकारी पसंद आई होगी। फिर भी अगर आप कुछ पूछना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में लिख के आप पूछ सकते हैं। मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। Thanks for watching.